हेले वाइस वेल्कम दू माई यूटूब चैनल फेट क्रेजी आज कर जो मारे टॉपिक रहनाल है वह होगा नेचुरल डाइट मसल ग्रोथ वसेस न्यूट्रिशनल डाइट मसल ग्रोथ आज इस वीडियो में हम यह बात करेंगे क्या हम नेचुरल डाइट से अपनी मसल की ग करने के लिए आप मसल की ग्रोथ के लिए कंप्लेट ली नेचुरल फूट पर रिलाई कर सकते हैं या फिर सप्लीमेंट हमें लेना ज़रूरी है एक तरफ से सप्लीमेंट भी नेचुरल होते हैं लेकिन जो रेटूरल फूड होता है वो ज्यादा बैस्ट माना गया है इन कं जो हाई सोर्स होता है काप्स के प्रोटीन के जैसे मीट हो गया फिसे हो गई एक्स हो गए इन चीज को भी हमें कंसिडर करना चीए अपनी डाइट पर ताकि हमारी जो मसल ग्रोथ है वो अच्छी हो सके हमारे वेट का डबल तो नेचुरल फूट से हम इतना प्रोटीन नहीं ले सकते हैं एक ही बार में कि हमारी मुसल ग्रोथ हो अच्छी तरीके से एक अड़न सप्लिमेंट हम करते हैं जिससे हमारा प्रोटीन और काप्स वगेरा की जो क्वानिटिटी हो वह जितने हमें चाहिए उतनी मिल जाती है इसले हम कम्प्लिटर रिवाइड नहीं रह सकते ह निट्रिशन में या प्रोटीन पावडर वगेरा में क्योंकि हमें जरुरत हुती है नेचुरल फूट की भी तो आपको पताइए कि इससे कोई भी हमें डिसाइडवांटेज नहीं मिलते हैं पर जो हम निट्रिशन लेते हैं अगर वो फेक हुए या औरिजनल नहीं है तो उन अगर नहीं परचेस कर सकते हैं तो आप नॉर्मल मसल ग्रोथ के लिए या एक हली लाइफस्टाइल के लिए घर का खाने कंसिडर कर सकते हैं जैसे ओड्स हो गया आपके बनानाज हो गए एक्स हो गए पिनेट बटर एंड ब्राउन मेड अगरा बहुत सारी चीज़ा होती हैं आप इन्हीं को कंसिडर कर सकते हैं एक हल्दी लाइफ के लिए और एक अच्छी मसल ग्रोथ के लिए थैंक्स फर वर्चिंग दिस वीडियो अगर आप हुआ